इंकमंडर अभिनंदन वर्धमान के शौरिका अभिनंदन आपको याद ही होगा वो गलती से पाकिस्तान की सीमा के अंदर पहुंच गए थे लेकिन भारत के हमले की देशत से कापे पाकिस्तान को उन्हें रिहा करना पड़ा था पाकिस्तान की विपक्षी सांसत आयाज सादेक ने बड़ा दावा किया है उन्होंने का कि कुरैशी और बाजवा के पैर थर-थर कांप रहे थे इम्रांज सरकार ने भारत के सामने घुटने मजबूरी में ही तेके थे पाकिस्तान एरफोर्स की चाती पर चड़कर उसे पूल चटाने वाले अभिनंदर का शड़ और फिर गर्व से सीना उचा कर दुश्मन देश से वतनवापसी की ये तस्मीरे कौन पूल सकता है विंग कमांडर अभिनंदर की वी गासा सुनाती ये तस्वीरे देखकर हर भारतवासी गदगद हो जाता है पिछले साल 27 फरवरी को बाला कोट के आतंकी ठिकाने पर एर स्ट्राइक के बाद पाकिस्तान ने पलटवार की कोशिश की थे लेकिन अभिनंदर समेट भारतिय पाइलटों ने उन्हें ऐसा सबक सिखाया कि वो जिन्दगी भर नहीं बूलेंगे काउंटर अटैक के दोरान गलती से अभिनंदर पाकिस्तानी सीमा पर जा पहुँचे थे जहां उन्हें बंधक बना लिया गया था लेकिन भारत के हमले के खौफ से धर्राय पाकिस्तान ने 24 घंटे के अंदर ही उन्हें रिहा करने का ऐलान कर दिया था अभिनंदर की रिहाई को लेकर पाकिस्तान के सांसद आयाज सादिक ने बड़ा खुलासा किया है उन्होंने दावा किया है कि विदेश मंतरी शाह मैमूद खुरैशी ने कहा था कि अगर अभिनंदर को रात 9 बज़े तक नहीं छोड़ा गया तो भारत तो हमला कर देगा खुरैशी दर से काप रहे थे पैर काप रहे थे पसीने माखे पे थे और हमसे शाह मैमूद साहब ने कहा फॉरन मिनिस्टर साहब ने कि खुदा का वास्ता है अब इसको वापिस जाने दे जोगे नौ बज़े रात को हिंदोस्तान पाकिस्तान पे अटैक कर रहा है पीमल सांसत अयाज सादिक ने बुधवार को ये बात कही उनके दावे से इमरान बाजवा की पोल खुल गए उस वक्त इमरान खान ने बड़पन का नाटक किया था और घमन्ट से कहा था कि वो बिना शर्ट अभी नंदन को छोड़ रहे है जबकि हकी ये थी कि इमरान बाजवा के पैर धर धर काप रहे थे इमरान खान तो मीटिंग में भी नहीं पहुँचे थे अयाज सादिक ने अपने दावे के समर्थन में विदेश मंतरी शाह मेहमूद कुरेशी की एक बैठक का हवाला दिया है उन्होंने कहा कि कुरेशी उस बैठक पे थे जिसमें इमरान खान ने आने से इनकार कर दिया था खुरेशी के पैर काप रहे थे उनके माथे पर पसी न था खुरेशी ने कहा खुदा का वास्ता अब इसको वापस जानी दे क्योंकि 9 बजे रात को हिंदूस्तान पाकिस्तान पर हमला कर रहा है आयास ने कहा कि भारत हमला नहीं करता लेकिन इमरान सरकार ने घुटने टेक कर अभिनंदन को वापस भेजा था पाकिस्तान के खबूल नामे पर बीजेपी प्रवक्ता संबित पातुरा ने राहुल गांधी और कॉंग्रिस पर हमला बोला है जिन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक और एरिस्ट्राइक पर सवाल खड़े किये थे अभिनंदन को बंधक बनाकर ISI और पाक सेना माइंड गेम खेलने की कोशिश कर रही थी लेकिन अभिनंदन दुश्मनों के बीच भी नहीं तूटे और भारतिय सेना की कोई भी खुपिया जानकारी उन्हें नहीं थी अभिनंदन को एक मार्च को अटारी वागा सीमा से भारत लोटाये गया था विपक्षि सांसत के हमले से इमरान खान की बोलती बंध है उन्हें जवाब देते नहीं बन रहा विरुदिपूर जी लीडिया ये सच उन्हें सुनने की भी ज़रुवत है जो हिंदुस्तान में लगातार जूट फ़लाने की कोशिश कर रहे थे लौट रेंग कुछी दिर में आप लगा था जी हिंदुस्तान के साथ रही है सफर में हो या घर पा रभोगी हर खबर आपकी हते वी पर आप स्टोर में जाए और डाउनलोड करें जी हिंदुस्तान आप पाच भाशाओं में चुने अपनी पसंद की भाशा जी हिंदुस्तान के लाइट टीवी पर कीजे क्लिक और देश दुनिया की हर खबर पर रखे 24 घंटे अपनी नजर